हेलो दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त मनु यादा हूँ, आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे तो सामने आप खड़ी देख सकते हो अपनी TVS Raider इसकी कुछ recent वीडियोज मैंने बनाई थी, जैसे बाई का माईलेज टेस्ट मैंने किया था और बाई का कुछ वी experience वगएरा जो भी रहा है मेरा एक साल के अंदर, वो चीज़े मैंने आप लोगों को बताई थी तो उस वीडियो पे आप कुछ भाईयों ने comment किया था कि भाई इस बाई की जो service होने वाली है, service आप करवा के इसकी service में क्या cost आता है, और क्या क्या चीज़ इसकी change होती है service में, उस चीज़ की वीडियो प्रोपर एक बनाकना हमारे लिए तो उस चीज़ के लिए मैं आपके लिए ये वीडियो लेके आया हूँ, because bike की service हम complete करवा चुके है, मैं एक बार bike का meter आप लोगों को दिखा देता हूँ अब यह आप odometer देख सकते हूँ, एक बार bike का 13924 km, 13924 km मेटर है bike का, and bike का जो यहाँ पर service sign आया हुआ था, service sign bike में से हट चुका है, because service हम complete करवा चुके है, and bike आप एक बार देख भी सकते हो, मेरी last वीडियो में आपने देखा था, कि यहाँ से काफी ज़्यादा गंदी हो देते हैं, तो उसके बाद देखो, अभी service करवा के लिए क्या है, अभी फिर से कितनी गंदी condition हो चुकी है, मतलब, एक दो दिन हो गए है, service करवाई होए, लेकिन फिर भी काफी ज़्यादा गंदी condition हो गई है, because यह चैन प्रोपर तरीके से cover नहीं है, कुछ भाईयों ने य और इसमें क्या फरक बच जाएगा, तो भाई, मैं वो कहने का मतलब नहीं था, कि splendor की तरह कवर कर दो, कहने का मतलब यह था, कि इसको थोड़ा सा एक, जैसे यह बिल्कुल कम कवर किया हुआ है, इसको एक full sport bike जो आती है, उसमें cover करके रखते हैं इतना, तो इसको थोड़ अगर अच्छे से cover होता, तो सायद ज्यादा better होने वाला था, तो अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि भाई, इस bike की service में कितनी cost आई है, तो actual में expectation से कुछ ज्यादा ही cost आ गई है, हमें भी नहीं बता था, इतनी cost आ जाएगी service में, तो इस bike की service cost अभी हमें पड आया कि bike हमारी चल चुकी है, 13,924 km, मतलब bike लगबग 14,000 km चल चुकी है, तो bike के जो disc pad थे, front में bike में disc brake दिया गया है, तो front के disc pad भी bike के change किये गये है, rear वाला जो brake है, rear में drum brake दिया गया है, तो इसके leather भी change किये गये है, तो कुछ कोष्ट तो भाई, इनका ही हो जाता है, त air filter भी change किया गया है, इन सब चीजों को लेके भी bike की जो actual, जो bike की service cost आई है, service cost भड़ गई है, तो लगबग 10,000 रुपय में bike की हमारी service फिलाल complete हुई है, and service complete होने के बाद bike को चलाने में किसी परकार की कोई problem नहीं आ रही है, bike को चलाने में पहले भी कुछ ज़्यादा problem न bike है, तो इतने ज़्यादा feature दिये गए है, तो इतना सा तो चलता है, चलो ठीक है, वो मान लिया हमने वो चलता है, लेकिन कुछ भाईयों का मेरी recent videos पे comment रहा है, एक दो भाईयों का नहीं का नहीं का कमेंट आया है, कि भाई, bike को जब हम start करते हैं, तो इसमें एक problem आ गई है कि bike काफी time start नहीं होती है, बहुत बार ऐसा होता है कि bike जब बंद हो जाती है, हम start करने का try करते हैं, तो bike start नहीं हो पाती है, तो वैसी problem उस time तक मुझे नहीं थी, लेकिन अभी ये problem मुझे actual में face करनी पड़ी है, तो उसके लिए मैं एक proper आपके लिए वीडियो बना बाइक का oil तो change होता ही है, अभी bike को हमें purchase कि होए लगबग एक साल हो गया है, तो आगे जो इसकी services वगएरा होने वाली है, paid services वगएरा सब कुछ होने वाला है, अभी भी bike की paid service ही थी, तो इसका cost हमें पड़ गया है, लगबग धाई हजार रुपए, एंड बाइक में एक यह जो छोटी problem आई है, इसका भी हम देखेंगे क्या solution होता है, अभी तक हमें solution actual में मिला नहीं है, वरना उस चीज़ को भी हम cover कर लेते, लेकिन इसमें actual क्या problem हुई है, उस problem को proper तरीके से जानने के बाद उसका solution होने वाला है, solution के साथ आपके लिए एक special video हम लेके आने वा झाहिंजे आने के में लेको